नमस्कार दोस्तों, Lead India Law Associates के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि यदि आपके ऊपर कोई फेक FIR या कोई गलत मुकदमा दर्ज हो गया है तो आप इससे कैसे बच सकते हैं। दोस्तों देखिए, कई बार हमने देखा है कि कई लोग पावर और पैसे का गलत दुरुपयोग करके किसी निर्दोष को फंसाने की कोशिश करते हैं। इस प्रोसेस में police भी शामिल होती है, वो व्यक्ति भी शामिल होता है जिसने आपको फंसाया हुआ है। तो आपके लिए बहुत मुसीबत हो जाता है कि आपने कोई गलत काम किया नहीं, आपने कोई अपराध किया नहीं और आपको किसी गंभीर से गंभीर मुकदमे में फंसा दिया गया। तो अब निकलने का रास्ता क्या है? क्या आपको ट्रायल फेस करना पड़ेगा या निकल भी सकते हैं? क्या कानूनी प्रोविजन है? हमको एक Section482 के बारे में जानना चाहिए जो हमें अधिकार देता है, सीधे यह अधिकार देता है कि हाई कोर्ट में जा सकें और उस FIR को रद्द कराने की प्रेयर कर सकें। 482 के तहत यह बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब आप हाई कोर्ट में जाएंगे तो एक सबसे बड़ी बात तो यह है कि जब तक 482 highcourt में चल रहा होगा उस टाइम तक police कोई भी कार्रवाई नहीं कर सकेगी। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब आप हाई कोर्ट में जाएंगे, अगर आपने वहां पे अपनी दलीलें, अपने सबूत वहां पे ठीक से पेश किया तो डायरेक्टली हाई कोर्ट बिना किसी ट्रायल के FIR रद्द करने का भी आदेश दे सकती है। तो आइए मैं आपको 482 के बारे में डिटेल में बताता हूं। आप इसको पढ़िए और सुनिए दोनों, ताकि आपको यह टॉपिक ठीक से क्लियर हो जाए। धारा 482 के तहत आपके अधिकार, इस धारा का आप इस्तेमाल करके किसी भी झूठी FIR से बचने के लिए कर सकते हैं। इसके लिए आपको वकील के माध्यम से हाई कोर्ट में एक प्रार्थना पत्र भेजना होगा। इसके साथ आप ये बता सकते हैं कि आपके खिलाफ जो FIR लिखवाई गई है वह गलत है। इसके साथ आप अपनी बेगुनाही के सबूत भी दे सकते हैं। प्रार्थना पत्र के साथ video recording, audio recording, photographs, documents जैसे दस्तावेज कोर्ट को भेजें। अमूमन देखा गया है लोगों को चोरी, मारपीट, बलात्कार या दूसरे मामले में झूठा फंसाया जाता है। इस तरह के झूठे FIR से बचने के लिए आप हाई कोर्ट में अपील कर सकते हैं। आपको बता दें, हाई कोर्ट में जब तक केस का फैसला नहीं आ जाता police आपके खिलाफ कोई कानूनी कार्यवाही नहीं कर सकती। इसके अलावा आपको गिरफ्तार भी नहीं किया जा सकता। इस धारा के तहत कोई भी व्यक्ति जो बेगुनाह है बच सकता है। हाई कोर्ट में याचिका दायर करने के बाद आपको अपनी बेगुनाही के जरूरी दस्तावेज भी जमा करने होंगे। यह धारा ऐसे लोगों को FIR और इसके बाद होने वाली कानूनी कार्रवाई से बचने के लिए बनाया गया है। तो आपने यह देखा कि 482 के है कई अनेक फायदे, और अगर आपको ऐसे फंसाया गया है किसी मुकदमे में और आपके पास सबूत भी है तो आप बिल्कुल भी निसंकोच ना करें और अपने हाई कोर्ट का रुख करें, 482 के सेक्शन का लाभ उठाएं और आप निश्चित रूप से आपको इसमें लाभ मिलेगा। मुझे उम्मीद है कि आपको इस वीडियो से जरूर फायदा मिलेगा। अगर आपके पास कोई प्रश्न हो तो कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर करें, ताकि अगर किसी के साथ अन्याय हो रहा हो तो उसको निश्चित रूप से न्याय की एक किरण दिख सके। धन्यवाद।